Tatkal News Live के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. देश की राजधानी दिल्ली में श्रद्धा के बाद एक और ऐसा हत्याकांड सामने आया है जिसके बारे में सुनकर ही कई लोग सहम जाएंगे। बाबा हरिदास नगर इलाके में मित्राव गांव में साहिल नाम के शख्स ने कार में अपनी लिव-इन पार्टनर निक्की की हत्या की, फिर उसके शव को 40 किलोमीटर दूर अपने ढाबे में ले जाकर शव को फ्रिज में छिपा दिया। इतना ही नहीं, आरोपी साहिल गहलोत ने अगले ही दिन किसी दूसरी लड़की से शादी भी कर ली। क्राइम ब्रांच ने आरोपी को गिरफ्तार किया है। हालांकि अब आरोपी को कोर्ट की तरफ से पुलिस रिमांड पर भेजा जा चुका है। अब इस मामले में नई जानकारी सामने आई है। पुलिस सूत्रों ने आज बताया है कि दिल्ली में जिस लड़की यानी निक्की का शव मंगलवार को सड़क किनारे एक ढाबे में फ्रिज में मिला था, उसके लिव-इन पार्टनर ने डेटा केबल से गला घोंटकर उसे मारा था। 24 वर्षीय साहिल गहलोत को श्रद्धा हत्याकांड जैसी एक घटना में कथित रूप से अपनी प्रेमिका की हत्या करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। उसने 23 वर्षीय निक्की यादव की हत्या कर दी है और उसके शव को अपने परिवार के ढाबे में फ्रिज में रखने का फैसला लिया। सूत्रों ने कहा है कि जिस कार में निक्की यादव की कथित तौर पर हत्या की गई थी, उसे जब्त कर लिया गया है। फिलहाल आरोपी को 5 दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। 24 वर्षीय फार्मा ग्रेजुएट साहिल ने हत्या के दिन कथित तौर पर दूसरी महिला से शादी कर ली थी। निक्की यादव के लापता होने पर पुलिस ने साहिल को ढूंढ निकाला। इस मामले में निक्की के पड़ोसी ने उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। हरियाणा में झज्जर में उसके परिवार को नहीं पता था कि कहाँ है। पुलिस ने कहा कि निक्की और साहिल मेडिकल प्रवेश परीक्षा की तैयारी के दौरान मिले थे। इसके बाद से वो लिव इन रिलेशनशिप में थे। उसे नहीं पता था कि साहिल की सगाई किसी दूसरी महिला से हो गई है। निक्की के पिता सुनील यादव ने साहिल के लिए मौत की सजा की मांग की है। यह घटना पिछले साल दिल्ली में हुई श्रद्धा वालकर हत्याकांड से काफी मिलती-जुलती है। श्रद्धा की कथित रूप में हत्या उनके लिव इन पार्टनर आफ्ताब पूनावाला ने की थी।